रुबिना दिलाएक काफे इंट्रस्टिंग कंटेंडर है और उनकी जैसे अभी तक कॉपी किसी ने भी नहीं की है कोई उन्हें अभी तक इमिटेट नहीं कर पाया है लेकिन कभी तक कोशे कितनी हौनहार कलाकार है कि उन्होंने रुबिना को इमिटेट किया है यहां बात है kitchen area की और कवीता एक किस्सा शैक कर रही होती है पंचायत वाले task का कवीता बताती है कि मैंने रुबीना को बोला कि आपना points बताओ तो रुबीना अपने ही style में उन्हें वो पूरी तरीके से copy करती हुई दिखाई देती है कि रुबीना का कहना होता है कि मेरे शब्द इतने ही काफी है और मैं इनको नई चेंज करने वाली तो उसको बोल जीए कि यार वो points दे रहे हैं न, point to point बोलोगी तो तुम्हारे पास भी points जादा होंगे otherwise दर्शक बोलेंगे कि मैं कितनी biased हूँ जो मुख्या है उसका काम ये है कि जिसके पास जादा points है जो जादा clearly बोलता है उसकी बात सुनो अब ऐसे थोड़ी चीज़े होती है इस पर राहूल ने कहा कि जब वो इस तरीके से बोलते है न, उनको बोल देना चाहिए कि न वो शाटा प्यार तुम्हें तुम्हारी भलाई के लिए बोल रहा है और तुम हमी को चीज़े सिखा रहे हो कभी दा भी बोलते है कि यार सीरियसली समझ नहीं आता क्या है वो उसको उसका भला का भी बोलो न तो भी उसको समझनी पड़ता है बेगोस सीजन 14 से जुड़ी हर एक अपडेट हर एक खबर कटलेस अंग सीन अंग देखा सबसे पहरे जानने के लिए चैनल के साथ बनी रही चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे धन्यवाद